है और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन में प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। हम आज DHFL के बारे में बात करेंगे। चरण सिंह चौहान साहब ने पूछा है कि DHFL में सर बताइए कि क्या होल्ड करें या निकल जाएं। इसका मतलब इन्होंने बाइंग की हुई है और इन्होंने पूछा है क्योंकि 7 जून फ्राइडे को काफ़ी ज़बरदस्त में गिरावट आई थी और गिरावट के किन कारणों से आई थी। आ, एक क्राइसिल और इकरा जो रेटिंग एजेंसियां हैं उन्होंने DHFL में के बारे में कहा था कि DHFL ने जो भी फंड अपने उठाए हैं, जो लिए हैं पैसा, उसकी जो रिपेमेंट करनी है और जिन्होंने कमर्शियल पेपर इशू करके जो पैसा इनके पास है और जो उसकी ड्यू डेट आई हुई है जून में, तो शायद ये डिफ़ॉल्ट कर जाएं, नहीं भरेंगे। तो इस वजह से अब बाज़ार तो हमारा कितना सेंटिमेंट है, तो इस खबर से भयानक गिरावट आई थी, लेकिन फिर आज इसलिए संभल गया क्योंकि इन्होंने एक न्यूज़ में बताऊंगा कि DHFL के साथ वैसा नहीं हुआ, इनका मैनेजमेंट ने इंटरेस्ट पे किया, कुछ एक किस्त पे की हुई है। तो आइए देखते हैं पहले आज की सिचुएशन क्या है diwan housing finance limited में। तो 10 जून है 2019 और ओपन हुआ था यहाँ पे सत्तासी रुपये, हाई बनाया था 91 का। प्रीवियस क्लोज यानी कि फ्राइडे को जो इसकी स्थिति थी तिरासी रुपये तीस पैसे पे, और आज वर्तमान समय पे मतलब कि ग्यारह बज के तैंतालीस मिनट पे मार्केट खुले हुए अभी दो ढाई घंटे ही हुए हैं, तो यहाँ पाँच रुपये की अपसाइड पे है और लो बनाया था एट्टी फाइव का आज। और ये सिचुएशन है बाइंग की, ये है सेलिंग की, इस समय चल रही है वर्तमान स्थिति पे। तो पहले हम diwan housing finance limited की एक छोटी सी न्यूज़ देख लें कि DHFL aims to clear all dues by the end of cure period rescue business. According to a company source, the group will prepay the dues by Thursday, even as its managing director and chief executive officer Kapil Wadhawan, uh, Wadhawan said payments will be made on Monday. इन्होंने कहा है कि पेमेंट जो है ज़रूर की जाएगी और मंडे को की जाएगी। तो Dewan Housing Finance Corporation is confident of honouring its payment obligations by the close of the seventh working day. तो मैनेजमेंट ने साफ कह दिया है कि बहुत ही कॉन्फिडेंट है कि भैया हम जो भी ड्यू है वो क्लियर करेंगे, हम डिफ़ॉल्ट नहीं करेंगे। तो चलिए मैं स्किप करता हूँ इस न्यूज़ को। इसी वजह से आज इसमें अच्छी स्थिति है और काफ़ी अपसाइड पे है मुकाबले जो फ्राइडे को इसकी क्लोजिंग हुई थी। तो पहले हम जान लें कि ये कंपनी करती क्या है, जिनको नहीं पता है तो वो थोड़ा सा समझ जाएंगे। DHFL Dewan Housing Finance Limited, जैसे कि नाम से ही पता है, one of the India's leading housing finance companies, is committed in creating, protecting and maintaining your dream home by offering attractive interest rate. We are here to guide you on everything you need to know about availing, availing a home loan.
बेसिकली ये होम लोन प्रोवाइड करती है और उसमें भी कई चीज़ें देती है, जैसे कि यहाँ पे, अ, various types of housing loans, we also offer wide range of other loans options, loan like against property यानी mortgage loan, business loans, plant and machinery loans, medical equipment loan etcetera. We also offer deposits as at attractive interest rate. Deposit भी ये लेते हैं और अच्छा खासा इंटरेस्ट देते हैं। तो निसंदेह एक बेहतरीन कंपनी थी। अगर हम देखा जाए तो एक साल पहले सब कुछ सही चल रहा था और काफ़ी इन्वेस्टर्स को भी इसमें, आ, रिटर्न अच्छा मिल रहा था, लेकिन फ़िलहाल अभी मैं चार्ट दिखाता हूँ आपको, लेकिन बेसिक चीज़ें हम जान लें कि अट्ठासी रुपये दस पैसे के भाव पे ट्रेड हो रहा है जून दस को दो हज़ार उन्नीस को। लो इसने बनाया अस्सी रुपये और हाई जो बनाया था छः सौ इक्यानवे, यानी हाई से बहुत नीचे है। अब यहाँ पे देखिए सब कुछ ठीक चल रहा था, अचानक हाई बनाया, हाई के थोड़े दिन बाद ही यानी चौदह सितंबर या उन्नीस सितंबर को धड़ाम से गिरा और लगातार फिर नीचे आता गया, नीचे आता गया, फिर थोड़ा कभी ऊपर कभी नीचे, और लो बनाया इसने सात जून को अस्सी रुपये पचहत्तर पैसे के हिसाब से। अभी यहाँ पे डेटा अभी इनके आए नहीं है, 2019 के जो रिजल्ट्स आने थे वो नहीं आए, इसलिए करंट हम पुराना ही दिखा पाएंगे, जो भी स्थिति इनकी अभी स्पष्ट नहीं है। लेकिन फ़िलहाल मैं पढ़ देता हूँ कि मार्केट कैपिटल अभी जो है दो हज़ार सात सौ छियानवे करोड़ की है, अर्निंग पर शेयर है forty seven point seven nine की, पी रेशियो 1.86 की, जबकि इंडस्ट्री पी 24.43 की। वर्तमान स्थिति में तो बहुत सस्ता दिख रहा है ये, लेकिन हमें देखना पड़ेगा कि जो स्टॉक इतने हाई से इतने नीचे आ चुका है तो क्या उसमें हमें घुसना चाहिए, क्या ख़रीदना चाहिए, क्या बाइंग करनी चाहिए, या जो लोगों ने उस समय ख़रीदा था एक साल पहले उनको क्या करना चाहिए, तो उस पर भी डिस्कस करेंगे। डिलीवरी देखिए बहुत अभी भी वैसी नहीं है, 12.09 की स्थिति चल रही है, फेस वैल्यू अभी भी 10 की है और प्राइस टू बुक है 0.32। और फाइनेंशियल हम यहाँ पे अगर देखते हैं तो दिसंबर 18 तक के दिखा रहे हैं, तो हम अभी क्वार्टर के देख लेते हैं सितंबर 18 से दिसंबर 18 के बीच में जो इनको, अ, नेट सेल्स थी चौंतीस सौ सत्तासी करोड़ की, वही दिसंबर 18 में कम होके आई है 3250। और नेट प्रॉफिट में भी यहाँ <clears throat> सॉरी 438 करोड़ की थी, वहीं दिसंबर 18 में 313 करोड़ की रह गई, तो यहाँ पे भी डाउन साइड है। आ, डेट मत देखिए क्योंकि ये लोग पैसा लेके ही, आ, कर्जा लेके ही इंटरेस्ट पे अगले, आ, कर्जा देते हैं। हाँ, अब अगर हम बात करें यहाँ पे रिटर्न की, तो देखिए जिन्होंने एक साल पहले पैसे लगाए थे, मान लीजिए आपने एक लाख रुपए लगाया था तो पचासी परसेंट का लॉस है, नेगेटिव में रिटर्न है, यानी कि आपका पंद्रह हज़ार रुपये ही बच रहा है। तो ऐसी सिचुएशन में अगर हमारे यहाँ पे जो हमारे सब्सक्राइबर मित्र ने पूछा है कि सर DHFL में क्या करें, होल्ड करें या निकल जाएं, ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए हमें? मैं तो यही कहूँगा कि अगर बहुत बड़ी क्वांटिटी है और आपने काफ़ी ऊपर के भाव पे लिया हुआ है तो देखिए लॉस में बेचने का कोई मतलब नहीं है। आप हो सकता है कि आप सोचिए कि पंद्रह परसेंट बचा है, अब मान लीजिए उसको बेच दिया, थोड़ी सी जो अमाउंट है उसको लेके किसी और स्टॉक में आपने ख़रीदा और वो भी डाउन चला गया, तो आप और डिप्रेस हो जाएंगे। इससे अच्छा है कि अगर आपने लेते वक्त ये सोचा रहा होगा कि मैं एक लंबे समय का निवेशक हूँ और मैं दो चार साल पाँच साल तक होल्ड कर सकता हूँ, तो अभी बेचे ना, क्योंकि क्या क्वांटिटी तो वही बनी हुई है। और नई बाइंग के लिए भी मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि अगर आपने फिर से बाइंग करके एवरेज करना चाहा, क्योंकि मैं अभी स्थिति अलग-अलग सिचुएशन होती है, अलग-अलग इन्वेस्टर्स के किसके पास कितना फंड है। कुछ लोग होते हैं अपना सारा पूरा पैसा लगा देते हैं, कुछ लोग होते हैं अपनी पूरी पूंजी का उन्होंने दस परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट ही स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं। तो ऐसे सिचुएशन के लिए भी एवरेज करने के लिए भी तैयार रहते हैं। लेकिन ऐसी कंपनी में क्या एवरेज करेंगे आप जो सीधे दस परसेंट पंद्रह परसेंट ही रह जाए आपका पैसा एक साल में। तो इस वजह से मैं तो यही सलाह दूंगा कि आप बेचिए मत, लॉस में बने रहिए। हो सकता है कि रिकवर करे, हो सकता है कि मैनेजमेंट इनका जो है रिपेमेंट टाइम टू टाइमली कर रहा है, जैसे कि उन्होंने अनाउंस किया न्यूज़ में, और फिर से इसमें आया तो हो सकता है कि दो चार साल, एक दो साल या जब भी इनके फाइनेंशियल अच्छे हों, क्योंकि कंपनी तो देखिए पहले अच्छी थी, मैनेजमेंट का इशू है, बहुत सारी खबरें आई बीच में, तो इनसाइड ट्रेडिंग भी होती है, तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं मैनेजमेंट में। अब एक एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बताऊं तो मान लीजिए कोई एरोप्लेन है, उसका एक पायलट है, अब सारे यात्री उस पर भरोसा करके ट्रेवल कर रहे हैं। अब उस वो मैनेज उसका जो पायलट है अब क्या करें, मैच्योर नहीं है और वो कहीं भी ला कहीं भी क्रैश करा दिया तो सारे लोग बेचारे ख़त्म हो जाते हैं। तो उसी प्रकार से जितने इन्वेस्टर्स ने इस कंपनी में भरोसा किया, लेकिन मैनेजमेंट ही ऐसा निकला जिसने प्रॉपर मैनेज नहीं किया कंपनी को और सारे निवेशकों का पैसा फंस के सीधा दस पंद्रह परसेंट रह गया। लेकिन फ़िलहाल बड़ी क्वांटिटी वाले बने रहें, मैं तो बेचने की बिल्कुल सलाह नहीं दूंगा। और एक टाइम के बाद जब कभी इसमें निकलने का मौका लगे आपको एक, तो फिर निकल जाइएगा अगर आपका पैसा निकल रहा है अच्छा खासा। लेकिन अभी फ़िलहाल तो कुछ बचा ही नहीं। तो यही मैं कहना चाहूँगा, नई बाइंग की बिल्कुल भी सलाह इस स्टॉक में तो नहीं है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे चौहान साहब जो मैं आपने पूछा था।
और अगर हाँ, अगर आपको कुछ और ही इन्वेस्ट करना, फ्रेश इन्वेस्ट करना, तो बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जो अच्छा रिटर्न देती हैं, जिनमें अच्छा पोटेंशियल है। एन बी एफ सी कंपनीज भी अगर आप चाहें तो इन्वेस्ट करना चाहें, दूसरी कंपनी की तरफ डाइवर्ट हो। जैसे मैंने मन्नापुरम भी अभी एक वीडियो बनाया था, बजाज फाइनेंस पे बनाया था, तो कुछ और भी कंपनियां हैं। अगर चाहें तो आप दू-, दूसरे सेक्टर्स में बैंक भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप बैंक्स में भी जा सकते हैं। एच डी एफ सी हो गई आपका, हो गई I D F C bank भी थोड़ा सा अट्रैक्टिव लग रहा है क्योंकि मैनेजमेंट उनका अच्छा है, आने वाले समय में हो सकता है उसमें अच्छा पोटेंशियल हो। तो बस यहीं पे अपना वीडियो वाइंड अप करता हूँ। Thank you for watching this video friends.